हेलो एव्यवन माइनम इस देनेशन वेलकम इन वा यूट्यूब चैनल तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि स्पेशल इंट्राडे स्ट्राइजी के बारे में काफे दिन से आप लोगों मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि एक स्ट्राइजी बनाई जाए जो स्टॉक मार्केट के स्टॉक्स के ओपर हो क्योंकि हमारे चैनल में बहुत सारी स्ट्राइजी हैं जो क्रूड ओयल के ओपर हैं या फिर मार्केट में आता है तो वो भी यह करके काफी अच्छे प्रॉफिट कमा सकता और स्पेशल जो बनाती इस स्राइडेजी को वह यह कि जो हम कहते हैं कि पेशंस वाली जो चीज होती है कि हम पेशंस नहीं रखते हैं, market के अंदर back to back हम trade करते रहते हैं यह ऐसी बहुत सारी जो गलती हैं जो एक नए trader के लिए दो बहुत ही ज़ा उसको loss पहुचाती हैं वो सब दिमाग में रखके मैंने इस strategy को बनाया है और यकीन मानिए अगर आप इस strategy को follow करेंगे तो आप easily तभी trade कर पाएंगे जब market आपको allow करेगी और आप strategy आपको allow करेगी otherwise आप trade ही नहीं कर पाएंगे जो चलते हैं terminal के उपर और बात करेंगे इस strategy के बारे में और दिखाऊंगा मैं आपको कैसे काम करेगी तो इसको मैंने किया है जरूदा के टर्मिनल के उपर सारा asset तो मैंने यहां जरूदा के उपर trading view का chart ले लिया है जरूदा के उपर इसलिए मैंने इसको किया है क्योंकि मैंने यहां पर सारे stock nifty fifty के सारी companies मैंने यहां add की हुई है तो research के लिए मेरे पास जो है मेरे लिए ठोड़ा ठीक रहता है कि एक अलग टर्मिनल पे अगर सारी companies मुझे यहां पर मिल जाती है तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से करना है क्या rules है किस तरह से strategy है तो इसी तरीके से जो मैंने which list हमारी one है उसके अंदर सारे stocks मैं एड़ कर दी है ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो अब देखिए मैं आपको एक benefit बताता हूँ कि जिस तरीके से जाब समझते हैं कि हमारे पास stock में एक benefit क्या होता है कि हमारे पास number of companies की list होती है यानि कि कोई company हमारी सगी नहीं है जिस company में हमें profit मिलेगा हम उसके अंदर profit कमा लेंगे अब बात यह होती है कि जो companies है इतनी सारी companies होने का benefit यह होता है कि हम किसी भी company में जहां पर opportunity हमें मिल रही है वहाई पर हम trade लगा के पैसा बना सकते हैं तो उसके लिए मैंने क्या किया है मैंने सब जो है settings कर दी है यहाँ पर मैं simply क्या करता हूँ देखिए सबसे पहले इसको हटाता हूँ यहां से और मैंने chart save कर दिया था तो मैं chart को load कर लेता हूँ यहां से और मैं chart का randomly वैसी CCI नाम दे दिया था आप कुछ भी देना चाहिए दे सकते है मैंने chart को कर दिया था save तो देखिए इसमें क्या करना है आपको इसमें सबसे पहले देखिए आपको लेना है एक EMA EMA लेना है आपको कितने का 5 का और अब यह question यह आएगा आपको क्या यह strategy सब पर काम करेगी तो देखिए यह जो strategy है जो आपको बता रहा हूँ यह आपके सभी stocks पे काम करेगी जितने भी आपके stocks हैं उस पे काम करेगी अब आप हर चीज को हर चीज में नहीं डाल सकते उसी तरीके से यह जो मैं आपको बता रहा हूँ यह आप ऐसा मत करना है कि इसको commodity में भी डाल दो इसको किसी और segment में डाल दो इसको nifty में डाल दो इसको bank nifty में डाल दो ऐसा नहीं आप सिरफ और सिरफ in stocks market में जितने stocks होते हैं shares होते हैं इनके ओपर इसको apply करके अच्छे results ले सकते हो अब देखे क्या है कि यहां पर आपने कर दिया सबसे पहले आपको लेना है EMA जो की होगा 5 का और इसकी settings में आपको दिखा देता हूँ settings में आपको 5 का लेना है अब इसमें high और low divided by 2 चाहिए यह major part है इसका setting का ध्यान से देख लीजिए और फिर वीडियो में आप comment करके मत पूछना मुझसे क्योंकि skip करके देखोगे वीडियो आप फिर समझ में नहीं आएगा फिर बहां लिखोगे सर EMA कौन सी थी आप सोच के देखे कोई strategy आपकी based है moving average पे exponential moving average पे और पूरी strategy में आप moving average के बारे में बात कर रहे है और फिर comment आता है कि sir moving average क्या लेनी थी और फिर आप बोलते है कि आप sir irritated क्यों होते हो तो यहाँ पर देखे setting जो है high low divided by 2 ऐसे ही आपको EMA लेनी है यहाँ पर कितना 35 और इसकी setting भी होगी high low divided by 2 अब देखिए नीचे क्या करना आपको यह तो हो गया यह नीचे आपको लेना एक CCI आप CCI में क्या करना आपको by default आएका आपका 20 तो इसको 20 ही रहने दीजिए और अगर style की बात करें तो आप style में यहाँ पर यह important है यह जो है आप इसको 00 कर लिजिए यहाँ पर जो भी value हो आप इसको delete कीजिए यहाँ पर भी zero कीजिए यहाँ पर भी zero कीजिए आप जैसी आप इसको zero करेंगे तो बीच में जो है यह dark line जैसे करके यहाँ पर आ जाएगी अब यह थोड़ा सा शायद आपको दिख नहीं रही होगी तो मैं इसको दिखाने के लिए आप लोगों को इसको dark कर देता हूं यहाँ पर ऐसे ताकि आप आपको यह easily यहाँ पर दिख जाएगी मैं red को भी थोड़ा सा dark कर देता हूं ताकि visibility आपके लिए अच्छी रहे तीक है अब देखिए यहाँ पर देखिए एक अगला जो लेना है आपको मसीडी लेना है मसीडी के इंदर आपको क्या करना बाइडिफोल्ट वैल्ल्यू जी रखनी आपको कुछ चेंजिस नहीं करने है यहाँ पर बस आपको करना क्या है कि यह जो विजिबिलिटी के लिए इन सिग्नल स्कीन सबको स्टेंथ को भड़ा लेना ताकि यह आपको जो इस्टोग्राम है यह सब आपको क्लियर ली दिखे अब जो इंपॉर्टन जो चीज है वो है स्टोक आरसा आपको यहाँ पर है यह बैज यहाँ बाइडिफोल्ट सैटिंग के साथ आएगा और इसको आप जो हाई Exactly रहना चाहिए यहां पर highlight करने के लिए इसको यह यहां पर ऐसे करें कर सकते हैं ठीक है यह भी सिंपल है और यह भी आप ले लीजिए अब देखिए चीज हो गया आप सबसे पहले अगर यहां पर चार्ट ओपन हुआ ही पड़ा है सबसे पहले हम पहला ही स्टॉक लेलते हैं बजाज ओटो का अब फटाबट फटाबट में आपको रैंडम ली कुछ स्टॉक्स का ऐसी दिखाऊंगा जो भी स्क्रोल करके जो सामने आ जाएगा ठीक है और अब देखिए अब देखिए यही दिक्कत होती है राइट अब मैं इसको मैक्सिमाइज कर रहा हूं तो लोड करना पड़े अब कोटक बैंक का क्यों खुल गया भाई चलिए कोई बात नहीं बजाज एक रैंडम ली क्या करते हैं चलिए अब सिपला का मैं इसको लेता हूं बड़ा करता हूं ठीक यही रीजन है कि मुझे जो है ना जरोदा और यह सब इसलिए पसंद नहीं है क्योंकि आप चीजों को मैक्सिमाइज कर रहे हैं उस प्याद आपका चार्ट यहां से खतम हो जाता है तो यह सई नहीं है चलिए हमने क्या किया देखिए यहां पर कोटक ले लिए अब यहां पर भी कोटक बैंक का रहा है चलिए चोड़ी हम छोटी स्क्रीन पर ही देख लेते हैं यहां यह में नहीं करता हम इसको छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा यहां से अगर हो पाएगा आप छोटे-छोटे में यहां थोड़ा सा देख लीजिए देखिए यहां पर क्या करना है आपको सिंपल रूल क्या है सिस्टमाटिक तरीका यही होगा जैसे लगा हुआ है मूविंग इसके लेड़ होगा 30 मिनट का चार्ट ठीक है 30 मिनट का चार्ट होगा और आप कर लिजी अपने चार्ट को थोड़ा सा पीछे ज्यादा लंबी-लंबी बैक टेस्टिंग नहीं दिखा पाऊंगा मैं आप लोगों को काफी सारे स्टोक्स के उपर हम बात करेंगे इसमें तो लंबर आ गया इसको मैं करता हूं फड़ा सा जूं बाकि देखिए अगर आपको बैक टेस्ट चीए तो आप खुद भी कर सकते हैं घर पे और मोटा मोटा ताव देख लिजिए सबसे पहले रूल क्या है सिर्फ पहले सबसे पहले आपकी सब नीचे मत देखिए सिर्फ यहा आपकी जो है मैच हो गई ठीक है अब नीचे आ जाईए आपको फोकस करना इस वाली लाइन पर यह जो उपर जा रही है यानि कि नीचे से उपर काट रही है प्राइस उपर जा रहा है अब आप क्या करेंगे नीचे देखिए CCI को देखेंगे वही पर अपना करसर लेके ज ये लाइन का जो डिरेक्शन है वो नीचे की तरफ तो नहीं है नीचे का इन दर सेंस कि नीचे की तरफ जैसे ये नीचे डाउनवर्ड इसका जो माउथ है यानि कि इसका जो हैड है जो भी हैड होगा इसका उस करेंट पोजिशन पे वो हैड इसका उपर होना चाहिए यान ये दोनों लाइनों का भी जो मुह है उपर की तरफ होना चाहिए इन दोनों लाइनों का भी मुह उपर की तरफ होना चाहिए और इनके अंदर sufficient gap होना चाहिए ये ऐसा नहीं चाहिए ऐसा नहीं चलेगा ये दोनों लाइने आपको train की पट्रियों की तरह पैरलल नजर आनी चाहिए ठीक है यह condition मीट हो गई अब आज यह नीचे नीचे जब आप आए तो आपने क्या देखा नीचे जब आप आए तो आपने देखा कि यह जो stroke RSI है इसका जो मुह है वो नीचे की तरफ है आप यहां ट्रेड नहीं लेंगे एक भी condition अगर आपकी मैच नहीं करती है ट्रेड आप नहीं लेंगे आप देखेंगे जब आपने ट्रेड ली तो प्राइस वहां से नीचे आया और ज्यादा उपर नहीं गया थोड़ा नीचे आया और वापिस देखें प्राइस नीचे की अब ठीक है आप यहां आगे आप फिर से यहां पर condition match यहां पर कन्डिशन मैच यहां पर क्लोजिंग यहां पर क्लोजिंग पर करने के बाद जब आप नीचे जाएंगे तो आप नीचे देखिए नीचे देखे क्या है यहां पर आपको क्या हो रहा है आपको एलाउ कर रहा है कि हाँ आपको ट्रेड लेनी है मगर अगला रूल क्या है अगला रूल ट्रेड लेने का क्या है रूल लेने का ट्रेड यह है कि सर तभी आपको ट्रेड नहीं लेनी है तभी आपको ट्रेड नहीं लेनी है आपको ट्रेड लेनी है बाय के अंदर कब जब कोई भी कैंडल कोई भी अगली कैंडल यानि कि अगर आपको बाय करनी है आपको अगर buy करना है तो आप जो भी upcoming candle होगी red जो भी upcoming candle होगी red उसके closing के ओपर जब उसका price close होने वाला होगा तब ही आप करेंगे buy यह है rule ठीक है यानि कि अगली candle कोई भी जो बने मान लिजे चाहिए यहाँ पर green बने चाहिए यहाँ पर green बने मगर अगर यहाँ य ग्रीनी बनती अगर यह red बनती तो हम इसके closing पर ही buy करते है ठीक है अब आपने इसके closing पर किया buy बाय करने के बाद देखिए अगर आप आगे देखेंगे तो आपने मैं तर दिखा लेता हम close hair लगा के आपने इसके closing पर यहाँ पर यह close hair आपको शायद थोड़ा कम दिख र हमें निकलना कभ है या फिर हमारा stop loss क्या रहेगा यह रहेगी सबसे बड़ी बात उसर स्टौप लोस हमारा price के इसाब से यहाँ पर नहीं रहेगगा यह line इसको proper close कर दे, proper cross करके, जहां पर यह इसको touch कर रही है, touch करने के वाद जब आप अगले candle के उपर आते हो, तब भी यह cross होना चाहिए, अगर मैं आपको यहां पर एक example दूँ, यहां पर, यहां पर देखिए, यह price उपर गया, इसको यहां touch कर दिया, मगर अगली candle पर जब आप cursor लेके जाएंगे, तो यह और आगे गया, यानि कि इसने आगे की तरफ movement दिखाई, ऐसा नहीं कि इसको touch कर रहा है, पर जब अगली candle पर इसकी जो movement नीचे यहां पर आनी चीए थी, यह वापिस घूमी, तो आप अपनी position को exit करेंगे, जब जहां पर यह इसको touch कर रहा है, touch करने की, अगली अली candle पर अगर यह नीचे cross कर गया, तो आप exit करेंगे, ठीक है, चलिए, अब आगे चलिए, आप अपना, आप खुदी profit देख सकते हैं, आपने कहां खरीदा था, आपने खरीदा था, यहां पर, ठीक है, यहां पर, अगर आपको निकलना है कहां पर, यहां पर, ठीक है, आप देख सकते हैं, मैं बिल्कुल यहां ही पर ही हूँ, आपको न आपने तक्रीबन तक्रीबन कहां लिया था यह यहां पर यानि कि 10 रुपे का फाइदा है ठीक है 10 रुपे का फाइदा सिपला के अंदर सीधा ठीक है यह तरीका अब आज ही आगे और जहां पर आप एक्जिट करेंगे वहां पर आपको ट्रेड जो है वो नहीं लेनी है और आप ट्रेड ले भी नहीं पाएंगे क्यों नहीं ले पाएंगे देखिए इसने किया यहां पर टच ठीक है यहां किया आप देखिए यह जा रहा है नीचे नीचे क्या हुआ इसका ह हैँ ऑपर की दरफ जा रहा है यहां पर आज सीचिए का एड़ उपश्ट आपने किया वैंगर गरीन है तो अगला जो भी बनेगी रेड़ उसके आपको बहुत ही हैं प्रोफिट आप आप नीचे भी आया है मगर जाने दीजे देखे पूरा उपर तक आपको आराम से प्रोफिट मिला है और आप ऐसा नहीं है कि आप पहले भी प्रोफिट कर सकते हैं अगर मान लिजेंगा आपका टार्गेट 10 रुपे का है और आपका दस पारे रूपे पहले ही भूख हो रहा है तो आप वो बूख करके निकल जाईए क्या-भूरता आपको आगे तक मतलब जाने की कि रिस्क लेने के नीचे आ रहा ह formula नीचे या रहा वह उपर जा रहा concern चलिए यहां पर देखते हैं इसने जैने की यह सोरी क्लोजिंग पर मारा सेल आप देखे कितना आपको प्यारा यहां पर मिला है प्रॉफिट इसी रेंडम लिमाल लीजिए अगर हम और लेना चाहें कोई भी यहां पर हम रेंडम ली कोई भी मैं अब लोग कहेंगे कि यहां पर जो हेटर सामारे वो कहेंगे कि खुद कोई चूज कर लिया होगा तो देखिए ऐसे से मैं नीचे तक ऐसे कर लेता हूं जहां पर भी हम क्या करेंगे क्या करेंगे ऊपर से और नीचे से कोई भी स्टॉक गिन लेंगे मैं ऐसे से करके छोड़ दूँगा ऊपर नीचे से कोई भी स्टॉक हम गिनेंगे जो उसका बीच थीन चर पांच औच चैए ठीक dzisiaj जाए कि डॉक्टर रेडी की डेखते हैं हम ठोड़ा सा जूम करते हैं इसको ठीक है डॉक्टर रेडी देखिए यहीं पर देख लेते हैं यहीं से थोड़ा सा यहां पर क्या हुआ ऊपर है नीचे देखिए ऊपर है ऊपर है ठीक है ऊपर है आप यहां पर क्या हुआ बाय करना है तो रेड के लो के नीचे यहां पर आप करेंगे बाय यहां बाय करने के बाद देखिए क्या हुआ कहीं टच नहीं हुआ, बाय करने का देखे, कितना बढ़िया profit आपको जह मिला है, देख लीजिए आप, ठीक है, चलिए आगया आज़ीए, यहां देखिए, इसने यहां पर क्या किया, close किया, स्वरी, इसने कहां टच किया है, और एक ची जोर, यह देखे, यह लाइन के ओपर लाइन चलके जब यह ऐसे नीचे ओपर जाएगा यह आप आवोइड करेंगे, यह लाइन के ओपर लाइन नीचे सार, यह ऐसे चाहिए, ऐसे कर्व चाहिए, यह कहीं पर भी पीछे जो भी था हमारा, यह कर्व चाहिए हमें, पूरा, यह जो एना, ऐसे कर्व चाहिए हमें पूरा ऐसे नहीं कि उपर एक लिप्टम लिप्टी चल रही है और उसके बाद यह नहीं चाहिए यहां पर चलिए यहां देखते हैं यहां गए उपर देखिया उपर नीचे बी उपर नीचे भी क्यों देखिए यहां पर और ऐस्टों कहल 2005 ऑपर नहीं करेंगे यहां पर देखिए यहां पर catches ने देखिए right this we have to hittech rail hadi नहीं करेंगे दाखिस ठीक है मकर इसका जो head वह नीचे है यह हम नहीं करेंगे यहां पर देखते हैं यहां पर देखिए यहां पर CCI का है उपर नीचे होना चाहिए नहीं करेंगे तो इस तरीके से देखा आपने चलिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का देख लेते हैं यह भी काफी फिर मेंस टॉक है उसके बाद हम क्या करते हैं hold Geunberg, अंच जनुटरी आ गया थी चलिए यहीं से देखते हैं यहां पे देखिये उपर भी नीचे आ नीचे वह नीचे आ रहा है मैस्टेडि को स्टोक रहलता आ DU में नीचे है क्योंकि चलिए यहां आ जाई हैं यहां पर क्या किया आप ने ऊपर ऊपर और ऊपर क्या किए बाई 500 यह रैड़ था डूर किसका बेट करेंगे आप अगली रैड का रैड का बन रही यहाँ पर इसके उपर क्या किया आपने क्या किए यहां ठुच कर रहा है विए वही आपने क्या किline इन सुर्विक कर रहा है कि यहां तंक और इनिचे वी इकारव किया क्योंकि है क्योंकि यह रयड्श इंदाल जाएक दिख केशेट मैं है है मगरे ग्रीन नहीं है यह अब रैड है तो हम इसी पे लेंगे अगर मान लीजिए चलिए आगे भी कर लीजिए आप अगली रैड आई तो इसके क्लोजिंग पर आप बाइ करते हैं तब भी आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट है यहां जाइए इसके क्लोजिंग पर गए डाउन साइड नीचे देखिए डाउन साइड क्लियर कर डाउन साइड नहीं है कोई बात नहीं सब्सक्राइब यह देखिए हैड इसका जो है यह और नहीं सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब do पर इसके तरफ़ आप यहां नहीं लेंगे यहां गर सकता है तो होप आपको जो है समझ में आ गया होगा इतने महीं इसी वीडियो में ज्यादा स्टोक्स की ज्यादा बैक टेस्टिंग करें कोई सेंस नहीं बनता आप लोग खुद अपने घर पे कर सकते हैं तो सिंपल थी स्ट्राटेजी बहुत सिंपल थी क्योंकि देखे सिंपल लोज करना है या नहीं करना है चार कंडिशन का मैच अगर यह साता है तो ही आप जा पाएंगे ट्रेड के साथ और अच्छे खासे प्रॉफिट बुक कर पाएंगे तो एक्विटी के अंदर यह बनाई थी मैंने स्ट्राटेजी तो होप आपको अच्छी लगी होगी और अगर आ महां पर भी हम मैं बहुत अच्छी चींफॉर्मेटिव वीडियोज और इंफरमेशन और फी जो सर्वीस की इंफरमेशन और बहुत सारे जो सर्वेसेश के ट्राइल जो है में बहां पर पोस्ट करता हूं दो उसके भी बेनिफेट आप उठा सकते हैं और अभी हमारा चल र लिंक और आप उसके तुरू अपन कीजिए और फ्री सर्विस आपको मिल जाएगी राइट और ज्यादा जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम के चैनल पर जाके आप वहाँ पर देख सकते हैं मैंने और पोस्ट किया हुआ इसकी जानकारी और अगर आप बहुत सरे लोग कंप्लेंन करते हैं कि मैं चैनल पर नहीं जुड़ पा रहा हूँ तो देखिए वाटसब तो मेरा रहता हमेशा फूल तो उस पर जोईन करने की नीड नहीं है आपको टेलीग्राम को आप जोईन कर सकते हैं अगर आप वैसे लिंक के तूर जोईन नहीं कर आली हुई हैं आप वहां पर सभी से सभी चीजों को स्ट्राटेजिस को देखिए सीखिए और सीखिए और करिए और पॉफिट कमाईए सो थैंक्यू सो मुच है वनाइस से बाबाए